हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? I hope आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। Mathstaan Official में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लिमिट ऑफ फंक्शन का एक और पार्ट आपके पास में लेकर आ रहे हैं। लिमिट में जैसे कि आपको पता होगा कि KVS PGT और tgt mathematics के लिए हमने फ्री कोर्स जो है वो ऑनलाइन स्टार्ट किया है, जिसमें अगर आपने अभी तक पूरा कोर्स देखा नहीं है तो पूरा कोर्स मैं बता देता हूँ कि हम सारी की सारी वीडियोस जो हैं वो प्लेलिस्ट वाइज यानी KVS की प्लेलिस्ट पूरी की पूरी बना दी गई है, जिसमें पूरी की पूरी वीडियोज़ जो हैं फ्री में आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत ही क्वालिटी कंटेंट आपको देने की कोशिश कर रहे हैं। तो हमारा ये प्रयास है और इसमें आप अगर मान लेते हैं अगर आपको कोर्स जैसे परचेज़ नहीं करना या खाली कोर्स देखना है और इसमें अच्छे क्वेश्चंस भी आपको चाहिए तो बस हमारे को आपको करना ये है कि इसको चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो और प्लेलिस्ट में जाके सारे के सारे कोर्स देख सकते हो। इसी के साथ हम प्रीवियस ईयर पेपर सेट्स भी जो हैं वो डेली बेसिस पे इस पर सॉल्व करके दे रहे हैं, तो आप प्रीवियस ईयर पेपर सेट की जो है प्लेलिस्ट है उसमें भी जाके आप देख सकते हो। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसको कर लीजिए और इसके बाद हम चैप्टर को स्टार्ट कर लेते हैं। हमने लिमिट ऑफ फंक्शन स्टार्ट करा था, चैप्टर जो है वो बहुत ही अच्छा चैप्टर है, इसमें काफ़ी सारी क्लासेस हो चुकी हैं। आज हम बात कर रहे हैं एक फॉर्म के बारे में जिसका नाम है इनडिटर्मिनेंट फॉर्म। इनडिटर्मिनेंट फॉर्म जो है ये क्या होती है इसके बारे में थोड़ा बहुत हम समझेंगे, उसके बाद इसके ऊपर क्वेश्चन कैसे सॉल्व करने हैं, एल हॉपिटल रूल क्या है, वो सब हम चीज़ें थोड़ा बहुत सीखेंगे और इसमें अलग अलग तरह के क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकते हैं वो सारी की सारी चीज़ें हम सीखने वाले हैं इस वीडियो में। तो ये बात पहले से ही आप एक को ध्यान में रखनी है कि कोई भी अगर वीडियो आप देख रहे हो तो उससे पहले वाली वीडियो आपने ज़रूर देखी हो, वरना आपका थोड़ा सा समझने में दिक्कत हो सकती है, क्योंकि मैथमेटिक्स से एक तरह से लिंक्ड है सारे के सारे चैप्टर या सारी की सारी चीज़ें एक दूसरे से। तो अगर मान लेते हैं इसके बाद जो है वो हम एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट करेंगे, इसके बाद जो है हम कॉन्टिन्यूटी करेंगे, तो ये आपस में जुड़ी हुई चीज़ें हैं। अगर आपको एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट नहीं आती होगी तो आपको कॉन्टिन्यूटी नहीं आएगी। तो इसी तरीके से सारा का सारा आपको पीछे का थोड़ा बहुत ध्यान में रखना है कि क्या कराया गया है। इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स के बारे में हम थोड़ा बहुत आपको बता देते हैं कि क्या होता है कि इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स होती क्या हैं। जैसे मैंने मान लेते हैं आपसे नॉर्मल सा एक क्वेश्चन पूछा, भाई ज़ीरो को ज़ीरो से डिवाइड कर दो तो क्या आंसर आएगा। तो ज़ीरो को अगर मैं ज़ीरो से डिवाइड करता हूँ तो इसका आंसर क्या आएगा। तो इसमें ना बस एक ही क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए कि भाई इसका आंसर क्या क्या आ सकता है। तो कुछ बच्चे क्या हैं जो पहली बार देख रहे हैं इसको, अगर मान लेते हैं जिनको नहीं पता, तो वो ये बोलेंगे कि भाई हमने बचपन से ऐसा पढ़ा है कि कोई नंबर है, जैसे सपोज करो x है, उसको x से डिवाइड करता हूँ तो आंसर हर बार कितना आता है, वन आता है, है ना। अगर दो सेम नंबर को आपस में डिवाइड करो तो आप आंसर कितना आता है, वन। तो ज़ीरो को ज़ीरो से डिवाइड करा तो इसका आंसर वन आ सकता है उसके हिसाब से। दूसरा बच्चा ऑब्वियसली ये भी सोच सकता है कि हमने कोई नंबर के अगर ऊपर ज़ीरो नीचे एक्स हो तो इसका आंसर ज़ीरो आता है। तो अगर मैं मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए इसको दिमाग से हटा दूँ, तो ऊपर ज़ीरो है नीचे कोई नंबर है, ऊपर कोई ज़ीरो है और नीचे कोई नंबर है, तो इसका आंसर ज़ीरो भी तो आ सकता है, दूसरा आंसर। तीसरा, आपने ये भी पढ़ा होगा कि अगर ऊपर कोई नंबर है और नीचे उसके ऊपर ज़ीरो, नीचे मतलब ज़ीरो लगा रखा है, तो इसका आंसर इन्फिनिटी आता है, तो इसका आंसर इन्फिनिटी भी हो सकता है। अब क्वेश्चन तो एक है, आंसर इसमें तीन तीन दे रखे हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये फॉर्म में यानी ज़ीरो को जब से जब हम क्या कर रहे हैं ज़ीरो से डिवाइड कर रहे हैं तो हमारे को एक पर्टिकुलर एक सही आंसर नहीं मिल रहा, सर्टेन आंसर नहीं मिल रहा है। अगर हम ज़ीरो को ज़ीरो से डिवाइड करें तो हम ये नहीं कह पा रहे हैं कि इसका आंसर ज़ीरो होगा, वन होगा या इन्फिनिटी होगा। दिखने में तीनों ही सही लग रहे हैं, लेकिन एक क्वेश्चन के तीन आंसर नहीं हो सकते। जैसे मैंने बोला अगर चार को दो से डिवाइड करो तो आप तीन तीन आंसर थोड़ी ना दोगे, आप सीधा सीधा बोलोगे कि इसका आंसर दो आता है। अगर मैंने बोला कि आप भाई तीन को आ, या मान लेते हैं सत्ताईस को तीन से डिवाइड करो तो आप नौ ही तो बोलोगे, आप ये थोड़ी ना कि तीन चार आंसर बता दोगे। तो ऐसी फॉर्म्स जिसका आंसर जो होते हैं वो एक से ज़्यादा मिले आपको, या मैं बोल सकता हूँ कि एक करेक्ट प्रिसाइज आंसर ना मिले, उन फॉर्म्स को हम बोलते हैं इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स। इनडिटर्मिनेंट और इनफाइनाइट या अनडिफाइंड में फ़र्क होता है। अनडिफाइंड जो होते हैं इसका मतलब ये होता है कि उसका आंसर डिफाइंड नहीं है। इनडिटर्मिनेंट का मतलब ये होता है कि आंसर निकल सकता है बट ये आंसर कंफर्म नहीं है कि करेक्ट आंसर क्या आ रहा है। तो दोनों में फ़र्क ये होता है। तो बीएससी में भी आप ये टॉपिक पढ़ते हो इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स का, तो एक एल हॉपिटल नाम के जो थे मैथमेटिशियन थे, उन्होंने बोला इनडिटर्मिनेंट फॉर्म ये नहीं है कि बहुत सारी होती हैं, बस सात होती हैं, मतलब सात ऐसी फॉर्म होती हैं जो इनडिटर्मिनेंट होती हैं। सबसे पहले तो ये होता है कि ज़ीरो को ज़ीरो से डिवाइड नहीं कर सकते आप। दूसरा होता है इन्फिनिटी को इन्फिनिटी से डिवाइड नहीं कर सकते इसी तरीके से। तीसरी इनडिटर्मिनेंट फॉर्म उन्होंने बोली कि हम ऐसा नहीं कर सकते कि ज़ीरो की मल्टीप्लाई इन्फिनिटी से कर दें, वो गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर हम ज़ीरो की मल्टीप्लाई किसी भी नंबर से करते हैं तो आंसर ज़ीरो आता है। इन्फिनिटी की मल्टीप्लाई किसी भी नंबर से करते हैं तो आंसर इन्फिनिटी आता है, लेकिन अगर हम ज़ीरो की मल्टीप्लाई इन्फिनिटी से कर रहे हैं तो यहाँ पे दो आंसर मिल सकते हैं, एक तो ज़ीरो एक तो इन्फिनिटी, और दोनों में से ही हम ये नहीं बोल सकते कि कौन सा करेक्ट है, है ना। तो ज़ीरो की मल्टीप्लाई किसी भी नंबर से नहीं कर सकते आप, पहली ये जो बात है ये भी आपको याद रखनी है, ठीक है। इन्फिनिटी से नहीं कर सकते आई मीन, ठीक है। उसके बाद फोर्थ वाला जो है आप ज़ीरो की पावर ज़ीरो नहीं कर सकते। फिफ्थ वाला जो है वो इन्फिनिटी की पावर आप ज़ीरो नहीं कर सकते। सिक्स वाला जो फॉर्म थी वो ये है कि उन्होंने बोला कि वन की पावर आप इन्फिनिटी नहीं कर सकते। और सेवन्थ वाली जो फॉर्म है उन्होंने ये बोला कि इन्फिनिटी में से आप इन्फिनिटी माइनस नहीं कर सकते। यानी ये सात फॉर्म उन्होंने दे दी। उन्होंने बोला कि भाई ज़ीरो को ज़ीरो से डिवाइड करना पॉसिबल नहीं है, गलत है वो। इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी करना भी गलत है। ऐसे ही जो ज़ीरो की पावर ज़ीरो है वो भी गलत है, ज़ीरो इंटू इन्फिनिटी भी गलत है, infinity raise to power zero, one raise to power infinity या इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी ये भी गलत होगा। तो गलत का मतलब मेरा कि इसके एक आंसर प्रिसाइज आंसर नहीं निकलेगा। तो अगर ये बात करें तो बस सात ही फॉर्म होती है जो इन, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म होती है, इसके अलावा नहीं होती। अगर मैंने वन अपॉन जीरो लिखा तो इसका एक पर्टिकुलर आंसर है इन्फिनिटी आता है, टू अपॉन जीरो लिखा तो इन्फिनिटी आता है। अनडिफाइंड और इनडिटर्मिनेंट में यही थोड़ा सा फर्क है कि इसका आंसर एक पर्टिकुलर है हमारे पास में, चाहे वो डिफाइंड नहीं है लेकिन आंसर है। इनडिटर्मिनेंट फॉर्म का एक पर्टिकुलर आंसर नहीं होता, ठीक है। अब इनडिटर्मिनेंट फॉर्म को सॉल्व करने के लिए जो एल हॉपिटल थे उन्होंने बोला कि भाई अगर फॉर्म्स मैंने बताई है तो सॉल्यूशन भी मैं ही बताऊंगा, है ना। बीमारी हमारी है तो इलाज भी हम ही बताएंगे इसका, ठीक है। तो हुआ क्या, एल हॉपिटल एक मैथमेटिशियन थे, उन्होंने बोला कि भाई इनडिटर्मिनेंट फॉर्म को सॉल्व करना बड़ा ही ईजी काम है। जैसे मान लेते हैं हमने क्या बोला, limit x tends to suppose करो हमने बोला जीरो है, साइन एक्स अपॉन एक्स है।
इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब सबसे पहले अगर कोई बच्चा इसमें लिमिट डालेगा तो क्या डालेगा, आप क्या करोगे, साइन जीरो लिखोगे, अपॉन में क्या करोगे, जीरो करोगे। साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है तो जीरो अपॉन जीरो, क्या ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म है? हमने शुरुआत की जो सबसे पहली क्लासेस हुई हैं उसमें हमने सीधा सीधा इसका फॉर्मूला याद करा दिया गया है, बट ये फॉर्मूला आता कैसे, ये एल हॉपिटल में थोड़ा बहुत आपको क्लियर होगा। वैसे तो इसका पूरा एक्सपेंशन होता है, उससे भी हो जाता है ये। तो लिमिट एक्स टेंड्स टू जीरो, अगर ऐसा कभी भी दे रखा हो साइन एक्स अपॉन एक्स, इसको आपको सॉल्व करना है तो एल हॉपिटल बड़ा आराम से ये कहता है कि आपको अगर इसका आंसर निकालना है तो पहले ये चेक करो कि ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म है या नहीं है। अगर ये है तो क्या करना है आपको कि ऊपर और नीचे दोनों का अलग अलग डेरिवेटिव कर दो, यानी डिफरेंशिएशन कर दो, अवकलन कर दो। ऊपर का अलग अवकलन यानी डेरिवेटिव, नीचे का अलग कर दो। जैसे साइन एक्स का अगर मैं डिफरेंशिएशन करूंगा तो क्या आएगा, तो आप बोलोगे सर साइन एक्स का डेरिवेटिव जो होता है वो होता है कॉस एक्स, तो इसका कॉस एक्स आ जाएगा। एक्स का कितना होता है वन। अब इसमें लिमिट डाल के देखो, यही वाली लिमिट दोबारा से डालो, अगर आंसर इसका अब बन गया तो, तो ठीक, नहीं बना तो इनडिटर्मिनेट फॉर्म अगर दोबारा से बन गई तो एक बार और डेरिवेटिव करते रहो, और ये प्रोसेस तब तक करते रहो, मतलब डेरिवेटिव तब तक करते रहो जब तक इसका आंसर सही ना आ जाए, यानी आंसर सही जैसी आया वहीं पर ये डेरिवेटिव रोककर वो फाइनल आंसर हो जाएगा। जैसे इसकी बात करते हैं तो limit x tends to zero cos x upon x है। अब इसमें लिमिट डालो जरा, तो ये बनेगा कॉस जीरो अपॉन वन, तो कॉस जीरो होता है वन, वन अपॉन वन, इसका आंसर कितना आ गया, वन आ गया। तो इसका मैंने आपको बताया भी होगा साइन एक्स अपॉन एक्स कितना होता है, वन होता है। जैसे मान लेते हैं आपको एक क्वेश्चन दे रखा है, बोला गया कि one minus cos three x है, अपॉन में मान लेते हैं एक्स स्क्वायर है और limit x tends to zero है, इसको सॉल्व करना है। अब याद रखना है आपको डेरिवेटिव करना है और तब तक करना है जब तक आपको आंसर नहीं मिल जाता। इसका डेरिवेटिव करेंगे वन का जीरो, कॉस का होता है माइनस साइन, तो माइनस साइन थ्री एक्स, और थ्री एक्स का दोबारा से करेंगे चेन रूल के हिसाब से तो वो क्या हो जाएगा थ्री अपॉन एक्स स्क्वायर का कितना टू एक्स। अब इसको करने के बाद में limit x tends to zero, इसमें लिमिट डालेंगे, लिमिट डालेंगे माइनस माइनस तो प्लस कर देता हूँ मैं, और थ्री को बाहर निकाल लेता हूँ, ये बनेगा three sine three into zero upon two into zero. ज़रा इसमें डालना तो three sine zero upon zero, तो क्या ये अभी भी जीरो अपॉन जीरो बन रहा है? तो आप बोलोगे हाँ सर ये तो अभी भी बन रहा है। तो एक बार इसका और डेरिवेटिव करो, इसका मतलब अभी ये खत्म नहीं हुआ क्वेश्चन, एक बार और डेरिवेटिव करेंगे तो साइन का देखो जरा क्या होता है, साइन का होता है कॉस, माइनस माइनस प्लस हो चुका है थोड़ी देर में, तो साइन का होता है कॉस, ठीक है। तो थ्री कॉस थ्री एक्स और थ्री एक्स का दोबारा से कर दो थ्री अपॉन में कितना टू एक्स का कितना टू, तो इसमें आप लिमिट डालो, देखो थ्री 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 से इसको कर लो नाइन, देखो ये वाला थ्री और ये वाला थ्री मल्टीप्लाई होगा, इससे मत कर देना ये एंगल है, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा nine cos three into zero यानी cos zero upon two, cos zero की वैल्यू कितनी होती है वन होती है, तो नाइन अपॉन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या, nine into one upon two यानी नाइन अपॉन टू, है ना, नाइन अपॉन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। अब मैं आपको क्या कर रहा हूँ कि आने वाले जो स्लाइड्स हैं उसमें मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूँ जिसका आपको आंसर मेरे से पहले निकालने की कोशिश करनी है, ठीक है। मैं सीधा क्वेश्चन दूंगा, आंसर बताऊंगा, आपके दिमाग में पहले ही सॉल्यूशन होना चाहिए कि हाँ इसका आंसर ये होगा। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं पहली स्लाइड से।
पहला बोला गया है कि the value of limit x tends to zero e raise to power x minus one upon x, इसकी वैल्यू क्या होगी? ठीक है, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, एक दे रखा है आपको वन बाई टू, दूसरा दे रखा है इन्फिनिटी, तीसरा दे रखा है वन और चौथा दे रखा है कितना जीरो। आपको ये बताना है कि चारों में से कौन सा करेक्ट आंसर है। चलिए स्टार्ट करिए। सबसे पहले तो देखिए आप ये जो क्वेश्चन दे रखा है, मैं थोड़ा सा वो हो गया था इशू, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, इसको चेक करेंगे ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बन रही है या नहीं बन रही। ई की power zero minus one upon zero, ऐसा नहीं कि कहीं पे भी लगा देंगे एल हॉपिटल रूल, वहाँ पे लगाएंगे जहाँ पे इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बन रही होगी। किसकी पावर जीरो तो इसका answer one, one minus one upon zero तो जीरो अपॉन जीरो, ये इसका आंसर हो गया। डिटर्मिनेंट फॉर्म है या इनडिटर्मिनेंट, तो आप बोलोगे इनडिटर्मिनेंट है। तो करना क्या है, करना यह है इसका डेरिवेटिव करो, ई की पावर एक्स का डेरिवेटिव ई की पावर एक्स, वन का जीरो अपॉन एक्स का वन, इसमें अब लिमिट डालो, ठीक है, और चेक करो कि इनडिटर्मिनेंट अभी भी बन रही है या नहीं बन रही है। नहीं बन रही है तो वो इसका आंसर हो जाएगा। तो ई की पावर जीरो माइनस जीरो तो चलो खत्म, अपॉन में वन तो ई क्या हो गया वन अपॉन वन, इसका आंसर कितना हो गया वन। तो ये इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो रही है बात, समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है, है ना। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं फिर इसी बात पे। ये क्वेश्चन देखो मैंने दूसरे फॉर्मूले से भी बता रखा है, इस फॉर्मूले से भी हम थोड़ा बहुत एल हॉपिटल से भी करके देखते हैं कैसे होगा। बोला गया लिमिट एक्स टेंड्स टू है माइनस टू, है ना, बड़ा आसान सा क्वेश्चन है वैसे, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। तो एक्स क्यूब प्लस एट, आपसे ये पूछा गया कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है, one by four minus one upon four, one upon twelve या माइनस का वन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। आप इसको वीडियो पॉज करके बिल्कुल सॉल्व करने की कोशिश करिए। मैं इसको कैसे सॉल्व करूंगा मैं बताता हूँ। क्योंकि एल हॉपिटल रूल चल रहा है तो सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो एल हॉपिटल से ही होने, ऑब्वियस सी बात है। तो सब में इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बन रही होगी, तो मैं सीधा सीधा इसका डिफरेंशिएशन कर दूं। तो डिफरेंशिएशन देखो कैसे करेंगे, limit x tends to minus two लिखो और एक्स का डेरिवेटिव कर दो वन, टू का कितना होता है जीरो, ठीक है। एक्स क्यूब का क्या होता है थ्री एक्स स्क्वायर और एट का कितना होता है जीरो। अब इसमें लिमिट डाल दो भाई, लिमिट डालेंगे तो क्या हो जाएगा one upon three into minus two का स्क्वायर कितना होता है भाई, तो ये हो जाएगा one upon three into minus two का स्क्वायर होता है कितना फोर, तो वन अपॉन कितना ट्वेल्व, इसका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। I hope आपको ये पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा, है ना। जहाँ पे डाउट होंगे आप कमेंट में बिल्कुल लिख सकते हो कि क्या आपको डाउट आ रहा है और क्या नहीं आ रहा है। क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट वाला बहुत बढ़िया है। मैं तब तक अपना पेन का कलर चेंज कर रहा हूँ, इसका आंसर निकालने की कोशिश करिए। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, zero, one upon two, one और टू, ठीक है। क्या आपको लगता है कि क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? ठीक है, मैं बढ़िया सा कलर चूज कर लेता हूँ एक अच्छा सा। बोला गया है limit x tends to zero, है ना, और one minus cos x upon में कितना दे रखा है, एक्स दे रखा है। आपसे पूछा इसका आंसर क्या होगा, zero, one by two, one या टू, क्या लगता है आपको? हाँ जी बिल्कुल, अच्छा आप ये कह रहे हो कि ये वाला आंसर इसका करेक्ट होगा। देखते हैं आपके दिमाग वाला आंसर इसमें करेक्ट आ रहा है या नहीं आ रहा। तो सबसे पहले तो लिमिट एक्स टेंड्स टू zero, सबसे पहले तो मेरे को पता ही है इनडिटर्मिनेंट फॉर्म है ना, तो नहीं भी पता तो देख लो, डाल के देख लो, कॉस जीरो अपॉन जीरो, तो कॉस जीरो होता है one minus one upon zero, तो ये हो गया जीरो अपॉन जीरो, है ना। इनडिटर्मिनेंट फॉर्म है तो इसको सॉल्व करने का तरीका मैं यहाँ पे सॉल्व करके लिखता हूँ। इसका डिटर्मिनेंट कर, सॉरी डिफरेंशिएशन करो। वन का क्या होता है ज़ीरो, कॉस का क्या होता है माइनस साइन एक्स, है ना, और एक्स का कितना होता है, एक्स का होता है वन। डेरिवेटिव कर लो यहाँ पे इसका, limit x tends to zero, तो क्या हो जाएगा साइन एक्स अपॉन वन हो जाएगा ना, limit x tends to zero. अब इसमें लिमिट डाल के देखो जरा, तो क्या बनेगा साइन ज़ीरो अपॉन वन, तो साइन ज़ीरो यानी ज़ीरो अपॉन वन, यानी इसका आंसर कितना आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। ज़ीरो ऑप्शन में है क्या, तो आप बोलोगे हाँ इसमें ऑप्शन में है, इसका ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। तो बिंगो, अगर आपने भी यही करा है तो बिल्कुल ही करेक्ट आंसर था आपका, ठीक है। नेक्स्ट देखो जरा, आपको बोल रखा है limit x tends to zero, है ना, आपको बोल रखा है साइन टू एक्स अपॉन में एक्स क्या होगा भाई इसकी वैल्यू, ठीक है। सोच सकते हो इसका आंसर क्या होगा। इसको वैसे मैंने बहुत तरीके से बता रखा है इस वाले का ना, आ, पहले भी बता रखा है कि ये वाले का आंसर कैसे निकालना है। फिर भी अगर आपने मान लेते हैं हम एल हॉपिटल के ऊपर बात करें तो इसको किस तरीके से करना है, तो देखो करना क्या है, आपको डेरिवेटिव करना है। साइन का डेरिवेटिव क्या होता है कॉस, ठीक है बच्चे, कॉस, और टू एक्स का कितना होता है टू, एक्स का कितना होता है बच्चे वन, तो limit x tends to zero two cos two x upon one, ठीक है, बैटरी डाउन हो गई है, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू कॉस ज़ीरो, यानी इसका आंसर कितना हो जाएगा टू इंटू वन, यानी टू इसका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बोल रखा है e raise to power x minus one upon one plus one upon x square, ठीक है ना, ई की power x minus one plus x upon x square, ये पूरा का पूरा क्वेश्चन दे रखा है, तो limit x tends to zero कर लो, ठीक है, e raise to power x minus one plus x upon x square, है ना, इसका चार में से कौन सा इसका करेक्ट आंसर आपको लग रहा है कि आएगा, जीरो आएगा, वन बाई टू आएगा, वन आएगा या टू आएगा। चलिए e raise to power x का derivative e raise to power x, है ना, वन का कितना होता है, वन का होता है जीरो, एक और एक्स का कितना होता है वन, अपॉन में एक्स स्क्वायर का कितना टू एक्स। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं ज़रा, e raise to power x minus one upon two x, ये दे रखा है limit x tends to zero, है ना। अब इसमें एक बार और लिमिट लगाएंगे, मेरे को सीधा सीधा सा दिख रहा है ये वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये अपॉन में जीरो हो जाएगा, तो ये जीरो अपॉन जीरो बन रहा है, तो एक बार और इसका डेरिवेटिव करेंगे, ई की power x upon two x का कितना होता है two, limit x tends to zero हो जाएगा, तो इसका आंसर कितना आ गया ई की पावर जीरो अपॉन टू, तो आंसर कितना आ गया वन अपॉन टू। इसका कौन सा ऑप्शन बन रहा है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर बन रहा है। जल्दी जल्दी बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको जो दे रखा है वो दे रखा है limit x tends to zero, है ना, e raise to power x plus e raise to power minus x minus two upon x square, है ना। तो इसको देखो जरा दोबारा से, e raise to power x का डेरिवेटिव करेंगे e raise to power x, e raise to power minus x का करेंगे तो minus e raise to power minus x, two का करेंगे तो जीरो, तो लिखने की जरूरत नहीं, अपॉन में कितना two x, limit x tends to कितना जीरो। अब इसको दोबारा से सॉल्व करो तो e raise to power x minus e raise to power minus x, और माइनस माइनस एक बार क्या हो जाएगा प्लस, अपॉन टू एक्स का कितना two, limit x tends to zero. दो बार क्यों कर रहा हूँ, मेरे को देखो यहाँ पे देखते ही जब भी एक्स बचता है नीचे मेरे को देख के पता लग जाता है जीरो बन रहा है, ठीक है, तो मुझे पता लग जाता है इस पावर से ही कि कितनी बार डेरिवेटिव करना है। अगर पावर दो लिखी है तो मिनिमम दो बार इसका डेरिवेटिव करा जा सकता है। तो ठीक है, इसको हम करेंगे।
तो e raise to power zero plus e raise to power zero upon two यानी one up plus one upon two यानी हो गया कितना? टू अपॉन टू, इसका कट के आंसर कितना आ गया? वन। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? बी इसका क्या हो जाएगा? Correct answer. Next question की ओर बढ़ते हैं, जरा इसको देखो। क्वेश्चन में बोल रखा है ए की power x limit x tends to zero, है ना, ए की पावर एक्स माइनस बी की पावर एक्स अपॉन एक्स, इसका आंसर क्या होगा? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, one two three four, log a b, log a upon log b, log a upon b, log b upon a. तो इसका देखो आप पॉज करके सॉल्व कर सकते हो, आपके दिमाग में क्या बन रहा है। मैं इसको सॉल्व करता हूँ। Limit a x tends to zero, a की पावर एक्स का जो डेरिवेटिव होता है वो होता है a raise to power x log a minus b raise to power x log b, ठीक है। अपॉन में एक्स का कितना होता है? एक्स का होता है वन। तो इसमें ना सबसे पहले लिमिट डालते हैं तो ए की पावर जीरो लॉग ए बनेगा माइनस बी की पावर जीरो लॉग बी बनेगा अपॉन में वन, वन को ऐसे ही छोड़ दो। तो ए की पावर जीरो कितना होता है? वन, तो one into log a minus one into log b, है ना। तो one into log a minus one into log b, तो ये बन क्या गया? Log a minus log b. अब आपने फॉर्मूला पढ़ा है क्या लॉग एक्स माइनस वाई का, है ना, log x minus log y का, ये वाला फॉर्मूला पढ़ा है आपने। तो इसका फॉर्मूला होता है लॉग एक्स अपॉन वाई, ठीक है, याद रखना। तो इसका फॉर्मूला के हिसाब से अगर मैं देखूँ तो log a minus log b लिखा हुआ है, तो इसको क्या लिख सकता हूँ? लॉग ए अपॉन बी। तो कौन से ऑप्शन के जैसा लग रहा है? ये लग रहा है ऑप्शन नंबर सी के जैसा। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो रही है बात? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, इसी बात पे क्वेश्चन में जो बोला गया है वो बोला गया है limit x tends to one, है ना, लिमिट एक्स टेंड्स टू वन बोल रखा है आपको, बोला है x minus one upon two x square minus seven x plus five. समझ में आ गया इसको कैसे सॉल्व करना है? एक्स का कितना होता है वन, वन का कितना होता है जीरो, अपॉन में टू एक्स स्क्वायर का four x minus seven x का सेवन, फाइव का फिर जीरो, लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, लिखना है तो लिख दो। चलो एक्स टेंड्स टू वन था यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे जीरो लिख दो, है ना। तो लिखेंगे तो अब इसमें लिमिट डालते हैं one upon four into x की जगह पे वन माइनस सेवन, तो one upon four minus seven कितना, माइनस का थ्री। ऑप्शन नंबर कौन सा, सी इसका करेक्ट आंसर बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ज़रा जल्दी से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रखा है limit x tends to zero, है ना, sine x minus tan x upon में कितना दे रखा है बच्चे, एक्स दे रखा है। तो इसमें लिमिट डालो ज़रा, तो देखो ये बनेगा साइन जीरो टेन जीरो, तो zero minus zero upon zero, तो ये बन गया जीरो अपॉन जीरो। तो limit x tends to zero, इसका डेरिवेटिव करो, साइन का क्या कॉस, टेन का क्या होता है सेक स्क्वायर, अपॉन में एक्स का कितना होता है वन, ठीक है। तो कॉस जीरो कर लेते हैं इसको, माइनस सेक स्क्वायर जीरो कर लेते हैं, ये हो गया वन माइनस वन, इसका आंसर कितना आ रहा है जीरो। तो ये I hope आपको पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा। लैपटॉप की चार्जिंग भी हो गई है ख़त्म अब, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन जो है वो कल की क्लास में हम दोबारा से लेकर आने वाले हैं, तो I hope आपको पूरा का पूरा ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। आपके लिए कुछ क्वेश्चन जो है वो होमवर्क में आपको दे रहे हैं, इसके स्क्रीनशॉट्स आप ले सकते हो, ठीक है, और इसको करके सॉल्व करके आप बता सकते हो। तीन क्वेश्चन ये आपको दिए हैं, आप देखो एक दो तीन, इन तीनों के आपको आंसर बताने हैं कमेंट सेक्शन में कि क्या आ रहे हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you.